बड़े दलों की बेरुखी के बाद बड़ी मुश्किल से उनको जगह मिली है कांग्रेस में, तो अब वो चाहेंगे कि सब कुछ ठीक ठाक चले और जो बड़े नेता हैं पार्टी के उनके भरोसे में वो चलें, उनका विश्वास उन्हें मिले, इसलिए वो कोई
हम्म। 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 तो पप्पू यादव फायदा पहुंचाएंगे महागठबंधन को लोकसभा में?
बिल्कुल पहुंचाएंगे, क्योंकि पप्पू यादव का अपना एक बेस है, जनाधार है, उसमें कांग्रेस का प्लस हो जाएगा, उसमें राजद का प्लस हो जाएगा, तो बात बन सकती है।
हम्म। हम्म।
और पप्पू यादव लोकप्रिय तो हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म। तय हो गई है कि पप्पू यादव पूर्णिया से ही लड़ेंगे, क्योंकि मधेपुरा की भी चर्चा चल रही है।
नहीं, ज़्यादा संभावना यही कि पूर्णिया से ही लड़ेंगे।
हम्म। लोकसभा चुनाव के साथ साथ पप्पू यादव ने विधानसभा का भी डील कर लिया है।
बिल्कुल, ये ये आपने ठीक कहा।
हम्म।
आ, उन्होंने आगे का रास्ता भी एक तरह से तय कर दिया अपने पुत्र का कि उनके पुत्र भी राजनीति में जाएंगे, वो विधानसभा का चुनाव भी लड़ सकते हैं, पत्नी उनकी राज्यसभा में है ही, तो एक तरह से ये कहा जाए कि पूरा परिवार उनका अब कांग्रेसी हो गया।
हम्म। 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 कांग्रेस कांग्रेसी हो गया।
हाँ।
ए टू जेड का जो नारा चल रहा था वो नारा Munger में कहाँ काम करेगा?
नहीं तो इसीलिए उन वो राजद की पसंद बने कि जो भूमिहार विरोधी जातियां हैं उनको उनके नाम पर, Ashok Mahto के नाम पर या उनकी पत्नी के नाम पर गोलबंद किया जा सके और उसका लाभ उठाया जा सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो भूमिहार से नाराज जातियां हैं या त्रस्त जातियां हैं उनका लाभ उठाया जा सके।
हम्म। हम्म।
पिछड़ों में भी अनेक जातियां ऐसी हैं जो Ashok Mahto की विरोधी हैं, जिनका बैर चलता रहा है, जिनका जिनकी अदावत है उनके साथ,
हम्म। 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 और कई जातियां हैं जो यादव विरोधी हैं।
यादव विरोधी हैं। तो इसलिए मामला थोड़ा जटिल है, मगर राजद ने एक दाव चला है, पत्नी उनकी लड़ेंगी तो लोग ये जान जाएंगे कि वो Ashok Mahto की पत्नी है, तो इस नाते उनका जो एक आधार है वो वोट उनको मिल सकता है और फिर राजद का समर्थन रहेगा, महागठबंधन की दूसरी पार्टियों का समर्थन रहेगा।
हम्म। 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 नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। एक बार फिर से हम हाजिर हैं आपके सामने अपने खास प्रोग्राम खबरों से खबरदार लेकर। एक बार सुर्खियों पर नजर डालते हैं जो बिहार में आज दिन भर की महत्वपूर्ण घटनाएं हुई, उसमें राजनीति से जुड़ी हुई चहल पहल ज्यादा देखने को मिली, क्योंकि जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने दिल्ली में अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस में करा दिया है। उनके साथ उनके बेटे सार्थक ने भी कांग्रेस की सदस्यता हासिल कर ली है। तो इस पर आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके अलावा जिस तरीके से लोकसभा चुनाव का बिगुल बजा है, आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। वैसे परिस्थिति में लोजपा रामविलास के खेमे ने आज संसदीय दल की बैठक बुलाई थी। चिराग पासवान के नेतृत्व में यह बैठक चली। पांचों लोकसभा सीट पर उम्मीदवार उतारने को लेकर कई नामों पर चर्चा चली और उसमें एक नाम तय हो गया है कि चिराग पासवान अब जमुई छोड़कर हाजीपुर से ही चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा अन्य चार सीटों पर भी आपको नए चेहरे देखने को मिल सकते हैं। फिर अगर हम अब बात करें बिहार की राजनीति में राष्ट्रीय जनता दल की, तो जिस तरीके की छवि रही, शायद एक बार फिर से लालू यादव उसी छवि के सहारे आगे के लोकसभा चुनाव की राजनीति करना चाहते हैं, क्योंकि बाहुबली Ashok Mahto जेल से रिहा होने के बाद 60 वर्ष की उम्र में आज उन्होंने शादी की और अपनी पत्नी अनिता को लेकर राबड़ी आवास पहुंचे, जहां पर लालू यादव का आशीर्वाद लिया। अब Munger लोकसभा में Lalan Singh के खिलाफ वो ताल ठोकते आपको दिखाई दे सकते हैं। और इसके अलावा आखिर में अगर हम बात करें तो बिहार में जो 15 मार्च को बीपीएससी के तीसरे चरण की परीक्षा शिक्षक भर्ती की हुई थी, उसे बीपीएससी ने रद्द कर दिया है, क्योंकि पेपर लीक का मामला लगातार गरमाया हुआ था। तो सबसे पहले इस पर चर्चा करें उससे पहले आपको बता दें कि हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं और जिस तरीके से आज पप्पू यादव ने अपने पार्टी का विलय कांग्रेस में किया है, उसको कैसे देखा जाए?
देखिए, पप्पू यादव काफ़ी समय से इस कोशिश में थे कि किसी गठबंधन में उनको जगह मिल जाए, मगर उनकी जो पहले की छवि थी और जो वो एकला चलो की नीति अपनाए रहते थे, इसके चलते कोई उन्हें अपने साथ लेना नहीं चाहता था।
हम्म। हम्म हम्म।
मगर किसी तरह अपनी पत्नी की मदद से और लालू यादव के साथ पुराने संबंधों का तार जोड़ते हुए लालू यादव से वो मिले और तभी ये तय हो गया कि वो कांग्रेस में शामिल हो जाएं और कांग्रेस से उनको टिकट मिल जाएगा पूर्णिया से।
हम्म। हम्म।
तो इस उसमें उनकी पत्नी ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और दूसरी बात यह है कि अकेले चलते चलते वो परेशान हो गए थे, क्योंकि वो कई चुनाव लड़े मगर कोई सफल नहीं हो सके उसमें।
हम्म। हम्म। नहीं हो पाया।
पटना से भी विधानसभा का चुनाव लड़े थे और वो तब लड़े थे जब उन्होंने 2019 के बाढ़ में बहुत मदद की थी लोगों की, बहुत राहत पहुंचाया था।
हम्म। मदद की।
कोरोना काल में भी लोगों की बहुत मदद की। उसके बावजूद उन्हें वोट नहीं मिल पाए, अच्छे वोट नहीं मिले और चुनाव हार गए वो।
हम्म।
तो उन्होंने देख लिया था कि अकेले चलने में कोई भविष्य नहीं है और हमारी राजनीति अधर में लटक जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो आगे का राजनीतिक भविष्य सुरक्षित करने के लिए उन्होंने कांग्रेस में शामिल होने का फैसला लिया और कांग्रेस में अपनी पार्टी का विलय करा लिया। इसके पहले भी वो कांग्रेस में गए थे एक बार, मगर वहाँ उनका चाल ढाल लोगों को पसंद नहीं आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
कांग्रेस का जो अनुशासन का ढांचा है उसमें वो फिट नहीं बैठ पाए, इसलिए बाहर जाना पड़ा उनको। अब दोबारा से वो कांग्रेस में गए हैं, तो अब देखिए आगे क्या होता है। संभावना ये है कि
राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो और तेजस्वी यादव से राबड़ी आवास में बीती रात को उन्होंने मुलाकात किया, तो चर्चा थी कि हो सकता है राजद में भी विलय हो। आखिरकार क्या कारण हो सकता है कि जो कांग्रेस लालू यादव के इशारे पर चलती है बिहार में, उस कांग्रेस में विलय कराना इन्होंने ज़्यादा समझदारी बड़ा एक्शन समझा जबकि वो राजद में भी विलय करा सकते थे पार्टी का। क्या लालू यादव ने ही इस, इनका स्वागत नहीं किया?
नहीं, ये ये सलाह लालू यादव की ही थी, क्योंकि तेजस्वी बहुत पसंद नहीं करते हैं उनको।
हम्म।
हालांकि उस मुलाकात में तेजस्वी भी साथ थे, मगर तेजस्वी ने भी ये कहा होगा कि अपने साथ लेना उनको ठीक नहीं होगा और कब वो पलट जाएं ये भी भरोसा नहीं था दोनों नेताओं को।
अच्छा, साथ थे। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए आपस में यह तय हुआ कि इनको कांग्रेस में भेज दिया जाए और कांग्रेस से वो चुनाव लड़ें तो कांग्रेस वो गठबंधन में है ही, तो लालू यादव का पूरा सपोर्ट रहेगा उसमें।
हम्म हम्म। हम्म। तो अब एक चीज तय हो गई है कि पप्पू यादव पूर्णिया से ही लड़ेंगे, क्योंकि मधेपुरा की भी चर्चा चल रही है।
नहीं, ज़्यादा संभावना यही कि पूर्णिया से ही लड़ेंगे, क्योंकि उनका जोर पूर्णिया पर भी है और पूर्णिया में अभी उन्होंने एक बड़ी सभा भी की थी, काफ़ी भीड़ आई थी उसमें, और पूर्णिया से पहले सांसद रह भी चुके हैं, वहाँ इनका घर है और लोग उनको जानते हैं अच्छे से, तो इसलिए वो
हम्म। हम्म हम्म। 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 बिहार की राजनीति में पप्पू यादव एक लोकप्रिय नाम है, लोग उनको जानते हैं, उनको सुनना पसंद भी करते हैं, लेकिन अखिलेश सिंह बिहार में कांग्रेस को लीड कर रहे हैं, तो क्या दो नेताओं की टकराहट भी देखने को मिल सकती है?
नहीं, हमको नहीं लगता है कि अब टकराहट होगी, क्योंकि इतने झंझावात के बाद और बड़े दलों की बेरुखी के बाद बड़ी मुश्किल से उनको जगह मिली है कांग्रेस में, तो अब वो चाहेंगे कि सब कुछ ठीक ठाक चले और जो बड़े नेता हैं पार्टी के उनके भरोसे में वो चलें, उनका विश्वास उन्हें मिले, इसलिए वो कोई
हम्म। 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 तो पप्पू यादव फायदा पहुंचाएंगे महागठबंधन को लोकसभा में?
बिल्कुल पहुंचाएंगे, क्योंकि पप्पू यादव का अपना एक बेस है, जनाधार है, उसमें कांग्रेस का प्लस हो जाएगा, उसमें राजद का प्लस हो जाएगा, तो बात बन सकती है।
हम्म। हम्म।
और पप्पू यादव लोकप्रिय तो हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म।
और इधर हाल के वर्षों में उन्होंने जो पुरानी बाहुबली वाली छवि थी उसको बदलने की बहुत कोशिश की है, उन्होंने बहुत सारे लोगों को मदद की, अस्पताल में भी मदद की, कोरोना काल में मदद की, पटना में बाढ़ के समय लोगों की काफ़ी मदद की।
तो उसमें कामयाब कितना हुए हैं, क्योंकि चुनाव तो नहीं जीता एक भी। हम्म।
तो अपनी इमेज वो बदलना चाहते हैं। अब उनकी इमेज कितनी बदली है और इस सेवा कार्य पर जनता का कितना भरोसा है, ये चुनाव परिणाम बताएगा कि जनता कितना उनको बदले हुए रूप में स्वीकार कर रही है।
हम्म। हम्म। चुनाव परिणाम बताएंगे। हम्म। तो पप्पू यादव से जुड़ा एक आखिरी सवाल लेंगे, क्योंकि आज जब वो कांग्रेस में शामिल हुए, उनके बेटे सार्थक भी उनके साथ पार्टी की सदस्यता उन्होंने ले ली, तो माना जाए कि लोकसभा चुनाव के साथ साथ पप्पू यादव ने विधानसभा का भी डील कर लिया है।
बिल्कुल, ये ये आपने ठीक कहा।
हम्म। हम्म।
उन्होंने आगे का रास्ता भी एक तरह से तय कर दिया अपने पुत्र का कि उनके पुत्र भी राजनीति में जाएंगे और वो पहली बार पार्टी में शामिल हुए हैं, किसी पार्टी में पहली बार उनका चेहरा लोगों ने देखा राजनीति के क्षेत्र में।
हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म। अभी तक तो क्रिकेट के मैदान पे थे।
हाँ, तो वो इसलिए अब ये तय माना जा रहा है कि विधानसभा में कहीं ना कहीं से उसी इलाके में जो उनका आधार क्षेत्र रहा है वो विधानसभा का चुनाव भी लड़ सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पत्नी उनकी राज्यसभा में है ही, तो एक तरह से ये कहा जाए कि पूरा परिवार उनका अब कांग्रेसी हो गया।
हम्म। कांग्रेस कांग्रेसी हो गया है।
हाँ।
तो दूसरे खबर की ओर बढ़ते हैं, जो कि आज के दिन की सबसे महत्वपूर्ण और दिलचस्प घटना थी, और वो कि Ashok Mahto, जो कि बाहुबली की छवि रखते हैं, 60 साल की उम्र में उन्होंने अनिता से शादी की और आज राबड़ी आवास पहुंचे, लालू यादव का आशीर्वाद लिया और अब माना जा रहा है कि Munger में तगड़ी फाइट देने की तैयारी में है राजद के सिंबल पर।
हाँ, ये बिल्कुल सही बात है। और सत्रह साल जेल में रहने के बाद वो बाहर आए और राजद की सलाह पर ही उन्होंने अपनी शादी कर ली, वो भी खरमास में।
हम्म। हम्म। खरमास में।
इसके पहले सिवान की जो सांसद है कविता सिंह, उनकी भी शादी खरमास में ही हुई थी।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये शादी इसलिए उन्होंने की कि वो खुद चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, कई मामले में वो सज़ा याफ्ता भी हैं और कई केस भी चल रहे हैं और उनकी छवि भी ठीक नहीं है, आपराधिक छवि है।
हम्म हम्म चल रहे हैं। हम्म।
तो इसलिए पत्नी के नाम पर कोई केस मुकदमा नहीं है, तो पत्नी उनकी लड़ेंगी तो लोग ये जान जाएंगे कि वो Ashok Mahto की पत्नी है।
हम्म।
तो इस नाते उनका जो एक आधार है वो वोट उनको मिल सकता है और फिर राजद का समर्थन रहेगा, महागठबंधन की दूसरी पार्टियों का समर्थन रहेगा, तो एक कड़ा मुकाबला वहाँ हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर ये है कि तमाम कोशिशों के बावजूद Lalan Singh को शिकस्त देना बहुत कठिन काम है, क्योंकि Lalan Singh चुनावी राजनीति के बहुत माहिर खिलाड़ी हैं और किसको कहाँ जोड़ना है, किसको कहाँ तोड़ना है, ये राजनीति वो खूब जानते हैं, तो उनको मात देना कठिन है।
हम्म। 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 हम्म।
और कई बार कोशिश वहाँ हुई जातीय गोलबंदी करके कि उनको जातीय समीकरण बना के Lalan Singh को मात दिया जा सके, मगर उसमें सफलता नहीं मिली।
हम्म हम्म। हम्म।
अब इस बार देखना होगा कि क्या होता है।
Munger लोकसभा क्षेत्र को माना जाता है कि भूमिहार डोमिनेटेड क्षेत्र है और अक्सर यहाँ पर भूमिहार बनाम भूमिहार की लड़ाई ज़्यादा देखने को मिलती है। तो Lalan Singh अभी अभी महागठबंधन के साथ थे, छोड़कर नीतीश कुमार के साथ अब एनडीए में आ गए हैं, लेकिन कभी लालू परिवार के खिलाफ उन्होंने एक बयान जब से पार्टी ने पाला बदला है उन्होंने नहीं दिया है। और कहा यह जा रहा है कि Ashok Mahto के जरिए Munger में Lalan Singh को वॉक ओवर देने की तैयारी राष्ट्रीय जनता दल कर रही है, ताकि आगे के विधानसभा चुनाव का प्लॉट वो तैयार करे नीतीश कुमार को खत्म करने का।
ये हो सकता है क्योंकि राजनीति में ऐसी दुराभिसंधियाँ बहुत होती रही हैं, पहले भी होती रही हैं, आगे भी होंगी।
हम्म। हम्म।
तो ये हो सकता है कि क्योंकि पहले उसी जाति के कई उम्मीदवार वहाँ खड़े हुए हैं और वो हारे हारे हैं, तो इसलिए, और ये तो बिल्कुल नई उम्मीदवार हैं, लोग इनको जानते हुए नहीं हैं।
हम्म हम्म। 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 जानते भी नहीं।
अशोक यादव का कोई बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा Ashok Mahto का, आ, वो भी नहीं लगता है, क्योंकि एक लंबा अरसा हो गया वो क्षेत्र से गायब रहे।
महत्व। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए एक तरह से वाक ओवर ये कहा जा सकता है, मगर चुनाव है, कब क्या टर्न ले ले, कब किसका मूड बदल बदल जाए, ये कहना मुश्किल है।
Ashok Mahto की छवि भूमिहार विरोध की ही रही है, सबसे बड़ी बात तो यही है, क्योंकि लड़ाई उनकी जो है नवादा के क्षेत्र में या उस शेखपुरा के क्षेत्र में भूमिहारों से ही होती रही और भूमिहार डोमिनेटेड क्षेत्र में जाएंगे आरजेडी को तो वैसे ही भूमिहार विरोधी कहा जाता है, अगर अगर के विरोधी पार्टी, तो जो वोट मिलना था ए टू जेड का जो नारा चल रहा था वो नारा Munger में कहाँ काम करेगा।
नहीं तो इसीलिए उन वो राजद की पसंद बने कि जो भूमिहार विरोधी जातियां हैं उनको उनके नाम पर, Ashok Mahto के नाम पर या उनकी पत्नी के नाम पर गोलबंद किया जा सके और उसका लाभ उठाया जा सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो भूमिहार से नाराज़ जातियां हैं या त्रस्त जातियां हैं, उनका लाभ उठाया जा सके।
हम्म। हम्म।
मगर पिछड़ी जातियां कितनी गोलबंद हो पाएंगी ये कहना मुश्किल है, क्योंकि पिछड़ों में भी अनेक जातियां ऐसी हैं जो Ashok Mahto की विरोधी हैं, जिनका बैर चलता रहा है, जिनका जिनकी अदावत है उनके साथ,
हम्म। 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 और कई जातियां हैं जो यादव विरोधी हैं।
यादव विरोधी हैं। तो इसलिए मामला थोड़ा जटिल है, मगर राजद ने एक दाव चला है, अब वो दाव कितना सफल हो पाता है ये तो चुनाव परिणाम ही बताएगा।
हम्म। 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 चुनाव परिणाम ही बताएगा। तो देखिए, बिहार की राजनीति में आज का दिन बहुत ही दिलचस्प का रहा, क्योंकि एक तरफ पप्पू यादव की पार्टी जन अधिकार पार्टी का विलय कांग्रेस में हो चुका है, अब पप्पू यादव का पूरा परिवार कांग्रेसी हो गया है। वहीं दूसरी तरफ Munger की राजनीति अब बिहार में उबाल मारते दिखाई दे रही है, क्योंकि जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh के सामने Ashok Mahto अपनी पत्नी को उतार सकते हैं। राबड़ी आवास में मिले हैं, आशीर्वाद मिला है, तो उम्मीद है कि शायद टिकट भी मिलेगा। और इसी वजह से कहा जा रहा है कि इतनी जल्दी में, इस उम्र में, खरमास में उन्होंने शादी की है। तो बिहार की राजनीति अभी बहुत आपको बदलते दिखाई देगी। लोकसभा चुनाव से पहले और भी बहुत कुछ होंगे, लेकिन आखिर में जाते जाते आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। बिहार में चार सीटों के लिए आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू हुई है, जिसमें जमुई, नवादा, गया और औरंगाबाद की सीट है। अट्ठाईस मार्च तक यहां पर नामांकन होगा और उन्नीस अप्रैल को यहां पर वोटिंग होगी। तो आगे के अपडेट भी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।